हलो दोस्तो आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में दोस्तो आज मैं आप सबको नारियल तेल से हुने वाले फायदों के बारे में बताने वाली हूँ दोस्तो नारियल तेल से हमें बहुत सारी समस्याओं से छोटकारा मिलता है और ये हमारे शरीर के लिए, बालो के लिए, त्वचा के लिए बहुत ही फाइदे मंद होता है दोस्तो अगर हम नारियल तेल का इस्तमाल करते हैं इससे हमें बहुत सारी मार्केट में एबलबल केमिकल भरे क्रीम्स और कॉस्मेटिस का इस्तमाल नहीं करना पड़ता है। दोस्तो अगर आप सेविंग क्रीम की जगह नारियल तेल का इस्तमाल करते हैं, तो इससे आपको बहुत सारी फायदे होते हैं। अगर आप अपने चहरे को पानी से भीगो कर नारियल तेल लगा कर अगर आप सेविंग करते हैं तो इससे आपको सेविंग से होने वाले जलन और रैसेस से छुटकारा मिलता है साथ ही यह आपकी त्वचा को मौश्यराइज करता है बच्चों को होने वाले डाइपर रैसेस में भी नारियल का तेल बहुत ही फाइदेमंद है अगर बच्चे को डाइपर रैसेस बढ़ जाते हैं तो इसमें नारियल तेल का उप्योग करने से बस कुछी समय में जलन से छुटकारा मिलता है और साथ ही रैसेस भी बहुत जल्द खत्म हो जाते हैं दोस्तो नारियल तेल को डियोड्रेंट के रूप में भी बहुत ही महत्वपून माना जाता है दोस्तो अगर आप 6 चम्मच नारियल का तेल, 2 चम्मच बेकिंग सोडा, 2 चम्मच आरा रोट और कुछ बूंदे युकोलिप्टस का लेते हैं और इन सब को मिक्स करके एक जार में भर लेते हैं और इसका नियमित रूप से डियोड्रेंट के जगा इस्तेमाल करते हैं इससे आपके शरीर से आने वाले पसीने की दुरगंद खत्म हो जाती हैं, साथ ही ये आपके त्वचा को भी सौफ्ट कर देता है दोस्तो अगर आप संस्क्रीन की जगा नारियल तेल का स्तमाल करते हैं तो आप संबर्न से बच सकते हैं अगर आप जादा तर धूप में काम करते हैं तो आप रोजाना धूप में जाने से पहले संस्क्रीन की जगा नारियल तेल का स्तमाल करें इसे अपनी त्वचा में अच्छी तरह लगा कर उसके बाद आप धूप में जाएंगे तो इससे आपकी स्कीन संबर्न नहीं होगी और साथ ही ये आपकी स्कीन को गलो भी देता है दोस्तों अगर आप डायविटीज के पेसेंट को नारियल तेल से बना खाना देते हैं तो इससे उनकी बलड सुगर लेबल कम होती है उनके शरीर में अगनासे में इंजायम की उत्पादन की कम मांग होती है जिसकी वज़े से उन्हें डायवेटीज लेवल में कमिया होती है साथ ही खाना खाते वक्त इनके शरीर में इंसुलीन की मातरा बढ़ जाती है जिससे डाइवेटीज लेबल जल्द ही खत्म हो जाती है दोस्तो मैं आपको बता दू कि नारियल के तेल में प्रचूर मातरा में MCT पाया जाता है अगर किसी भी डाइवेटीज के पेसेंट को MCT युक्त भोजन देया जाए तो वो बहुत जल्द ही मधू में यानि डाइवेटीज को खत्म करते हैं दोस्तो अगर आप नारियल तेल से बना खाना खाते हैं तो इससे आपको भूख कम लगती है अगर आप बार-बार भूख लगने की परिशानी से जूज रहे हैं और आप मुटापे से छुटकारा पाना चाते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही उत्तम उपचार है दोस्तो इसमें प्रचूर मात्रा में कार्बो हाइड्रेट और कैलोरीज होती हैं जिसकी मदद से आप अपने वेट को लॉस कर सकते हैं आप अपनी चर्वी को खत्म कर सकते हैं और साथ ही आप अपनी बार-बार भूख लगने की समस्या से भी छुटकारा पाते हैं दोस्तो अगर आप नारियल तेल से बना भोजन खाते हैं तो इससे आपके शरीर में एनर्जी बनी रहती है आप पुरे दिन फ्रेश रहते हैं दोस्तों अगर आप कॉफी के सौखीन हैं तो आप रोजाना कॉफी में एक चमच नारियल का तेल और एक चमच शहर मिलाकर पीजिए अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको बहुत फायदा होता है इससे आपके शरीर में होने वाले लगबख सारे समस्याओं से छुटकारा मिलता है ये आपकी रोग परतिरोधक चमता को बढ़ाता है जिससे छोटे मोटे परिशानियों से छुटकारा मिलता है अगर आप नारियल तेल को बालों में लगाते हैं तो यह आपके लिए बहुत ही फाइदे मंद होता है दोस्तों आप नारियल तेल को लगाने से पहले गर्म कर लें इसको हलका गुनगुना करके ही लगाए ऐसा करने से आपके सफेद बाल खत्म हो जाते हैं और साथ ही बाल घने काले और लंबे भी होते हैं दोस्तों अगर आप नारियल तेल के साथ बेकिंग सोडा मिला कर अपने चहरे पर लगाते हैं तो यह आपके लिए एक फेशियल का काम करता है यह बहुत ही नेचुरल फेशियल है इसके इस्तमाल से आप अपने चहरे के मुहां से दाग धब्बे चाईया और ड बेकिंग सोडा अब इन दोनों को मिला कर अच्छी तरह पेस्ट बना ले और इसे अपने फेस में गोलाई के आकार में हलके हातों से मालिश करें इसको मालिश करने के बाद कम से कम पांच से दस मिनट के लिए छोड़ दे इसके बाद आप इसे गुनबुने पाने से वोश क कर लें दोस्तों अगर आप इस फेशियल का इस्तमाल करते हैं तो इससे आपके कील मुहा से खत्म हो जाते हैं दाग धब्बे भी खत्म हो जाते हैं चाईया जुर्यों से भी छुटकारा मिलता है साथ ही यह आपके डैड स्कीन को निकाल देता है यह आपके चेहरे के छिद साफ कर देता है और साथ ही ब्लैक हेट्स यानि की कील से हमेशा के लिए छुटकारा दिलाता है यह आपके फेस का पियच लेबल मेंटेन करता है जिससे आप 10 साल जवां दिखते हैं आप अपने उम्र के अनुसार 10 साल कम दिखते हैं अगर आप इस फेसियल का इस्तमाल करते ह है तो आपकी त्वचा बहुत ही मुलायम, सौफ और कोमल हो जाती है तो देखा दोस्तों अगर आप नारियल तेल का इस्तमाल करते हैं तो आप कितनी सारे परेशानियों से छुटकारा पाते हैं और यह आपके शरीर, त्वचा और बालों के लिए कितनी फाइदेमंद है उ प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं, दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, हम फिर मिलेंगे, आपकी रहे, हल्दी रहे, खुश रहे, थेंक यू,